पूरा के पूरा हाथ सड़ शुका था पूरी के पूरे कीड़े ने हाथ खाया था उनके किताब में वो लिखते हैं उन्गोरे सिर्फ हाथ रखा और बोला कि परबो तूस हाथ को ठीक कर सकता है वो हाथ ठीक नहीं हुआ पर नया हाथ आया वहाँ पर नया हाथ आया TL Osborne उनके किताब में कहते हैं मेरा पाउं कार्टा गया है मुझे पाउं काया से आएगा उससे सिर्फ अपने हाथ को लिया उसके दोनों हाथों से उस पाउं पे ते जो से दे मारा कि ब्रैंड न्यू पाउं आया उसके लिए तो सोचिए का जब वच्छन हमारे पास होगा तो पर्मिशन ने क्या भी वच्छन दिया चिंद चमतकार आपके पीछे रहेंगे क्या रहेगा उससे तीन चीजों पे अधिकार दिया हमें साप और बिच्छू मतलब क्या है जैचेटों का जादू ठोना जो बंदन है उन पे अधिकार दिया है नमबर वान नमबर टू उसे शैतानिक बंदनों पे जो पगड़े है जो पचाड़े गए है उन पे हमे अधिकार दिया है और तीसरा क्या कहा है उसने उसने ये कहा कि चिंद चमतकार किन के पीछ आएंगे जो विश्वास करते है विश्वास कहा से आता है तो वचन को पढ़ कर आता है अगर वचन हमारे अंदर रहेगा तो इस बात को ध्यान में रखे जो मनुष्य के लिए असंबव है परमेश्य के संबव है वो विश्वास हमारे अंदर आना चाहिए फिर आप इस बात को देखिएगा मैं बोलना चाहूंगा जोश्वा को देखिएगा जोश्वा ने क्या किया बाइबल कहती है वो देखा कि वो युधार रहा है उसने क्या किया वहाँ पर खड़कर उसे समय को रोका सूरज को रोका सूरज के पीछे के सारे चीज़ को रोका जो उसे रोष्टी दे रहे थी फिर आप सोचिए का एक विश्वास वाला वेक्ती अगर सूरज को बोला थम जा तो थम ता है फिर आप क्या कर सकते हो प्रेस कौन अगर आपके पास वचन रहेगा प्रेस लोट कुछ कुछ लोग बोलते मेरा समय गया अरे क्यों गया क्योंकि जिस परमेश का वचन तू पढ़ता है उसने क्या कहा मैं तेरा समय मेरे हाथ में परमेश कहता है कुछ लोग बोलते मेरा फ्यूचर नहीं है बाइबल कहती है कि परमेश्वर के हाथ में हमारा फ्यूचर है कुछ लोग कहते हैं मेरे बाश काम नहीं है परमेश्वर बोलते हैं काम देने वाला तेरे साथ में तो काम क्या चाहिए देखो प्रेस ओलान इस बात को ध्यान में रखे जब परमेश्वर हमारे साथ में है तो हमें क्या करने की ज़रोते वच्छन को रोजाना पढ़ना ज़रूरी है अगर आज मैं बताना चाहूंगा सिस्टर लिंडा ने एक बात बड़ी अच्छी बताई थी टीपी एन के उपर मुझे बड़ा पसंद आया वो बात को उन्हेंने बताया कि एक दिन उनके घर में ड्रक्स वाले बच्चे रहते थे हैं उनके अपार्टमेंट में और वो रोजाना प्रातना करते हैं प्रभू ये क्या कर रहे है बच्चे शोर आ रहा है तो वहाँ पर उसके मम्मी से मिली उसने का कि ये क्या हो रहा है उसने कहा कि आरे ये बच्चे ड्रक्स लेते है ये ट्रक ड्राइवर्स हुआ करते है तो वहाँ पर वो मम्मी आई उसकी और बोली लिन्डा को कि क्या करो मेरा बच्चा जान जवान है ड्रुग्स ले रहा हैं क्या कर आजाए उसने कहां खुछ नहीं आईए आपका घर दिखाई वो घर में गई जैसी वो घर में गई उसमें बच्चे का रूम दिखाओ साब रूम दिखाई उसने वहां प्रातना के और उसके मां से रोजाना कहने गए कि बोलना परमेशन का बोलता हूं 16 ट्राचाक के ट्रक चलाता था वो लड़का जब तलब हुई वो तलब लेने गया आचान नक्स से ऐसा हुआ कि वो ड्रक्स लेने के लिए गया परमेश्व के सामने खड़ा परमेश्व ने उससे कहा कि ये ड्रक्स तुझे छोड़ना है उसी शन जब के अंदर वो बन्दा ड्रक्स के लोग के बीच मेंका कर रहा है और आज से ज़याद लोग को ड्रक्स के अंदर से बाहर के वैचंसे सोचिएगा आज मैकसिक्यों के जेल में जब वो जाता है पेबलो का नाम लिए तो लोग बुलते हैं रहीं वो ड्रक्स प्लיृडड या? परमिशन ने उसको वहां से निकाला सोचिएगा एक वचन एक प्रातना क्या कर सकती है मुझे वो बात बड़ी अच्छी लेकर डियल मूडी की प्रातना वो हाथ को हिलाती है जो दुनिया को हिलाता है सोचिए कि अब तुमारे एक प्राथना और एक बुचन क्या कर सकते अगर आज हमारे बच्चे सुनने नहीं उनके लिए प्राथना कीजे उनके बादे में नेगेटिव मत बात कीजे क्योंकि इस बात को धेयन में रहए परमिश उनको नेगेटिव के लिए नहीं बनाया, उनको अश्यरवात के लिए बनाया, तो अश्यरवात दीजे उनको, इस बात को ध्यान में लगा, अगर आपके घर में कुछ प्रॉब्लम है, तो लेकर रोते मत बैटिये, बैट कर प्रात ना करें उसके लिए, उसके पर हल इंदधनुश आया, तो सोचिएगा, जब आप और हम लोग उस प्रातना और वचन करते रहेंगे, तो क्या होगा, परमेश्वर हमारे भी घर में सतना इंदधनुश लाएगा, जब आप लोग कहते हैं, मेरे पास आशा नहीं, तो करण जी किताब कहते हैं, मसी येश्व आ आशा है आपके लिए, जब आप लोग कहते हैं कि प्रभो मेरे लिए कोई भी अच्छी चीज नहीं होती, तो बाइबल कहते हैं, परमेश्व सारे अच्छी चीज उपर से आपके लिए भेजता है, मेरे भाई, मेरे बहन इस बात को ध्यान बे रखे, जब वचन हमारे मिसाइल को भेजा था, और कुछ लोग प्रातना कर रहे थे वहाँ पर, वहाँ पर लिखाएं कि इसराइल का परमेश्व ऐसा परमेश्व है, जब इसराइल के लोग प्रातना करते हैं, तो सोचिएगा, सिर्फ अगर आपके पास वचन होगा, तो आप क्या कर सकते हो, मैं उस परमेश्व को जानता हूं, जिसने पीटर से कहा, कि सिर्फ जाल डाल और इतने सारे मच्छी आई, तो सोचिएगा, जब वो परमेश्व आप से कहता है, कि आपका जीवन मुझे दे, तो कितने वो आशीशों से भर सकता है, कितने आशीशों से भर सकता है, अगर आज आ जब आप कहते हैं कि परमेश्व में विमार हूँ, तो वो कहता है, मैं अच्छा क्या हूँ? डॉक्टर हूँ, जब आप कहते हैं परमेश्व के अदर कैसी हूँ? एक नई निर्मती हूँ, प्रेस अला, कितने को पड़ रहा है जो हम बताओ, इस it gonna हम बताता है, परमेश बड़ी नहीं है अगर आज आपके पास बैड नीज है तो मेरे लिए गुड नीज क्या है मनूं मैं आपको सुभी सुनियेगा गुड नीज क्या है वो गुड नीज ये है कि परमेश्वने आप लोग जब यहां से जाओगे उसने आपके लिए वो गुड नीज कब होगा जब वच्छन को हम सामने रखेंगे तो इस बात को रखेंगे जैसे हम गाना काता है वच्छन को सामने रखेंगे वो भागेगा कौन भागेगा कौन भागेगा जब अगर वह शैतान भागता है तो कैसे भागना चाहिए क्यों हां तक खिड़की तलगज भाग रहा क्यों बाइबल कहता है हमें ये शाय के किताब में कहता है तेरे बच्छे शैतान के आख में आख डाल कर बात करेंगे वो कहता है